हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मध्य प्रदेश CPCT ऑनलाइन एग्ज़ाम के बारे में। इसकी यहाँ पर जो है डेट आ चुकी है। अभी भी अगर आपने इसमें आवेदन नहीं किया तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। पहले यहाँ पर जान लीजिए आप सीपीसीटी यहाँ पे एग्ज़ाम क्यों कराया जाता है, क्यों यहाँ पर जो है आपको इसका करना ज़रूरी है, ठीक है, कौन से कैंडिडेट के लिए यहाँ पे करना ज़रूरी है। अब यहाँ पे सीपीसीटी देखिए कोई भी कर सकता है, ठीक है। अगर आप ट्वेल्थ पास है तो ये सीपीसीटी एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है। प्लस यहाँ पर जो है आपको एग्ज़ाम क्यों करना है, देखिए जैसे कि वैकेंसीज आती है ग्रुप फोर की, ठीक है, जिसमें यहाँ पर जो है साई ग्रेड की वैकेंसीज आई, ग्रुप फोर की वैकेंसीज आई, कंप्यूटर ऑपरेटर की वैकेंसीज आती है, ठीक है, जो संविदा वैकेंसीज होती हैं, कहीं परमानेंट वैकेंसीज भी होती है, जो कलेक्टर ऑफिसों में वैकेंसीज आती है, नगर निगम में वैकेंसीज आती है, तो उसमें यहाँ पर जो है कंप्यूटर का सर्टिफिकेट मांगा जाता है, ठीक है। तो कई आदमी यहाँ पे जो है सीपीसीटी एग्ज़ाम जो है जिनके पास रहता है क्लियर, वही यहाँ पे जो है इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो आपका सीपीसीटी एग्जाम क्वालिफाई अगर आप करते हैं तो काफ़ी जो वैकेंसी है जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे किस तरीके से एग्जाम होता है, देखिए ऐसा आपका जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, सीबीटी टेस्ट यहाँ पर जो इसमें लिया जाता है, फिफ्टी नंबर का इसमें यहाँ पे जो आपका कंप्यूटर रहता है। बाकी के जो पार्ट्स बचते हैं उसमें यहाँ पे जो है आपको इंग्लिश, हिंदी और आपको जो है थोड़े मैथमेटिक्स के क्वेश्चन, थोड़े जी एस जी के क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। पासिंग यहाँ पर कितना रहता है, तो आप इसका हाफ एंड हाफ कर सकते हैं, ठीक है। सेवेंटी फाइव का उतना यहाँ पर आपका पास रहता है। मैंने सीपीसीटी किस तरीके से पास किया था, मेरा कितना स्कोर था वो आपको बताऊंगा। प्लस टाइपिंग आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों कैसे निकालनी है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। मेरी कितनी हिंदी में टाइपिंग की जो है स्पीड आई थी और इंग्लिश की कितनी स्पीड आई थी वो भी मैं आपको यहाँ पर शेयर करूँगा। तो वीडियो को आप अच्छे से देखिएगा अगर आप सीपीसीटी की तैयारी कर रहे हैं मार्च मंथ के लिए, ठीक है। सारी चीज़ यहाँ पर मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। तो चलते हैं हम लोग ऑफिशियल वेबसाइट की ओर। उससे पहले जो लोग मेरे चैनल पर अभी नए वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपसे कोई भी जॉब अपडेट वीडियो मिस ना हो। इस चैनल पर जितनी वैकेंसीज आती है ऑल ओवर इंडिया से, चाहे वो संविदा हो, परमानेंट हो, वर्क फ्रॉम होम हो, ऑल ओवर वैकेंसीज के नोटिफिकेशन यहाँ पर मैं लेकर आता रहता हूँ। प्लस यहाँ पे जो है ऑनलाइन फॉर्म किस तरह से आपको भरना है उसकी वीडियो भी यहाँ पर मैं लेकर आता रहता हूँ। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे आने वाली वैकेंसीज की आपको जो है अपडेट्स मिलती रहे। जैसे यहाँ पर आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, सीपीसीटी होम पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जो है इसके वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन स्टार्टेड जो है सोलह फरवरी से हो चुका है, एप्लीकेशन एंड डेट पच्चीस फरवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर, तो लास्ट डेट यहाँ पर आ चुकी है। अभी भी आपने आवेदन नहीं है तो आप आवेदन कर सकते हैं। अब एग्जाम आपका कब होगा, तो पंद्रह मार्च एग्जाम होगा, सोलह मार्च का एग्जाम होगा, सत्रह मार्च का एग्जाम होगा। पंद्रह को क्या है यहाँ पे आपको मैं देख कर बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं पंद्रह मार्च को क्या है, ठीक है, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, आपके तीन दिन यहाँ पर एग्जाम कराए जाएंगे। अब फीस इसमें कितनी लगती है और कितने टाइम तक ये सर्टिफिकेट वैलिड रहता है, तो सीपीसीटी की जो फीस है वो कितनी लगती है यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे वैलिड कब तक रहता है, तो CPCT score are valid from seven year. पहले यहाँ पे जो है कम ईयर के लिए वैलिड था, अब इसको सात ईयर कर दिया गया हुआ है, ठीक है। अब सीपीसीटी का अंडर इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर आप देख सकते हैं। प्लस यहाँ पे कितनी फीस लगती है तो वो भी यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो कितनी फीस लगती है, सिक्स फिफ्टी यहाँ पर आपकी इसमें फीस लगती है फ्रेंड्स। यहाँ पर जो है आप देख पाएंगे CPC candidate fees six sixty total यहाँ पर आपकी फ़ीस लगती है। अब डॉक्यूमेंट्स क्या क्या इसमें लगने वाले हैं, जब आप आवेदन करेंगे तो डॉक्यूमेंट्स रिगार्डिंग आप सारी चीज़ देख सकते हैं। स्कैन रिसेंट फोटो आपकी लगेगी, सिग्नेचर लगेगा, उसके बाद हाई स्कूल की आपकी मार्कशीट लगेगी, ठीक है। हायर सेकेंडरी अगर आपने किया है, पॉलिटेक्निक मार्कशीट है, तो वो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। मॉक टेस्ट भी इसमें आप यहाँ पर दे सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अब किस तरीके से आपको रजिस्टर करना है, ठीक है, तो यहाँ पे जो है रजिस्टर नाउ इस पर आपको क्लिक कर देना है, फुल नेम लिखना है आपको, यहाँ पर जो है आपका एप्लीकेंट के फादर नेम, आपको आपके पिता का नाम लिखना है, मिडिल नेम अगर हो तो वो, लास्ट नेम, उसके बाद यहाँ पे जो है आपको आपकी मम्मी का नाम, प्लस यहाँ पे जो है लास्ट में आपको सर नेम लिखना है, ठीक है। उसके बाद आपका आपका जेंडर सेलेक्ट करना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, mobile number, email ID, tenth यहाँ पे जो है ट्वेल्थ की आपकी जो मार्कशीट है वो आपको उसका रोल नंबर देना है, टेंथ की मार्कशीट है उसका आपको रोल नंबर देना है, प्लस यहाँ पे जो है आपका sir do you have polytechnic diploma yes है तो उस पर आप येस करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। उसका जनरेट ओ टी पी आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही यहाँ पे सारी चीज़ आप डालेंगे, ठीक है, आपके पास ओ टी पी चले आएगा और कैप्चा आपको डालना है और फिर आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। इस तरीके से आपकी यहाँ पे जो है एक पर्सनल डिटेल की प्रोफाइल कंप्लीट हो जाएगी फ्रेंड्स, ठीक है। मैं आपको पूरी डिटेल बता दूँ किस तरीके से फॉर्म को अप्लाई किया था। तो जैसे ही यहाँ पर आप सारी चीज़ डाल लेंगे आपकी पूरी डिटेल्स आ जाएगी, टेन ट्वेल्व में कितने मार्क्स है, प्लस यहाँ पे जो है आप लोग को इसमें सेंटर सेलेक्ट करना होगा। आप यहाँ पे जो है प्रेफर्ड के सेंट वहाँ पे जो किस सेंटर को कर रहे हैं, ठीक है, पहले आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। तीन यहाँ पर जो है आपको इसमें सिलेक्ट करने के ऑप्शंस रहते हैं। उसके बाद यहाँ पे एग्जाम आपका कब होगा सारी चीज़ आपको पता चल जाएगी, पेमेंट पता चल जाएगा और इस तरीके से आपका फॉर्म क्लियर हो जाएगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स को किस तरीके से अपलोड करना है वो सारे साइज़ यहाँ पर लिखे रहते हैं, ठीक है। जैसे ही यहाँ पर जो है आप लोग सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका पूरा फॉर्म आ जाएगा, जो बेसिक डिटेल के साथ आपको फिलअप करना होगा और सबमिट करना होगा, फिर आपका पेमेंट होगा और आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा, आपको उसको सेव कर लेना है। तो इस तरीके से आप जो है फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। अब मेरा जो है CPCT स्कोर क्या रहा है वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। मेरे यहाँ पे जो है ज़्यादा नंबर नहीं आए थे, सिर्फ थर्टी एट मार्क्स ही इसमें आए थे, पर मेरा यहाँ पर क्वालिफाइड हो गया था, ठीक है। कंप्यूटर यहाँ पे जो है मेरा क्वालिफाइड हो गया था। उसके बाद टाइपिंग स्पीड आप देख सकते हैं मेरी कितनी आई थी, तो वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। मेरी यहाँ पे जो है फोर्टी टू यहाँ पे जो है टाइपिंग स्पीड थी, तो यहाँ पे जो है टाइपिंग स्पीड भी मेरी कम थी। अभी मेरी यहाँ पे जो है टाइपिंग स्पीड है वो पचपन के ऊपर है, पहले मेरी फोर्टी टू टाइपिंग स्पीड थी। हिंदी में भी अगर आप टाइपिंग दे तो वो भी काफ़ी कम थी, सिर्फ ट्वेंटी थ्री यहाँ पे जो है पॉइंट सेवेंटी थ्री टाइपिंग थी, जो कि अब मेरी थर्टी प्लस है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है मेरा स्कोर कार्ड रहा था, मैंने किस तरीके से पास किया था, तो मैं आपको यही बोलूँगा कि जितने भी ओल्ड एग्जाम है, जहाँ पे जो ओल्ड पेपर है वो आप पहले लगा लीजिएगा, ठीक है। उसमें से आपको काफ़ी यहाँ पर जो है क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। अब आपको क्वेश्चंस कहाँ से मिलेंगे, तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं, इस पर आपको स्क्रॉल कर देना है, नीचे यहाँ पर जो है आपको ओल्ड जो है वो पूरे एग्जाम देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो ओल्ड जितने भी पेपर है वो आपको यहाँ पर सॉल्व कर लेना है। तो इस तरीके से जो है आप लोग आपके जो CPCT है उसको आप क्रैक कर सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है प्रीवियस एग्जाम। अब आपको यहाँ पर जो रिसेंट है कम से कम यहाँ पर जो है आप लोग को इसमें कम से कम तीस ही जो पेपर है वो आपको यहाँ पर लगा लेने, तीस अगर आप लगा लेने तीस पच्चीस तो आपको काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगी और काफ़ी जो है आप लोग इसमें क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो मैंने इसी तरीके से तैयारी की थी, प्लस मेरा बीसी सब्जेक्ट था तो मुझे इतनी दिक्कत नहीं आई थी कंप्यूटर में, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है आप इसको क्लियर कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये यहाँ पर तरीका है। अब हिंदी इंग्लिश टाइपिंग किस तरीके से निकालनी है, सबसे पहले आपको कीबोर्ड चेकआउट कर लेना है, घर पे प्रैक्टिस करती रहनी है। आपको यहाँ पर जो है पाँच पाँच मिनट की इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग जो है करते रहना है, ठीक है। थोड़े थोड़े ब्रेक के बाद तो आपका यहाँ पर जो है हाथ सेट हो जाएंगे और फिर आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ जाएगा, आपको नर्वस नहीं लगेगा। जैसे यहाँ पर आप वहाँ पर जाकर बैठते हैं तो आप थोड़े नर्वस हो जाते हैं, ठीक है, दूसरों की स्पीड देखें तो आपको आपका फोकस सिर्फ अपने पे ही रखना है। प्लस यहाँ पर जो है आप लोग को एक गलती क्या नहीं करनी है, मिस्टेक नहीं करनी, स्पीड कम आ रही है चलेगा, पर आपको जो है वर्ड बिल्कुल सही रखने हैं, क्योंकि एक्यूरेसी सही रहेगी तो खुद बहुत टाइपिंग स्पीड भी यहाँ पे अच्छी दिखेगी। तो ये यहाँ पर जो है मैंने आपको बता दिया, इस तरीके से आप जो है CPCT क्रैक कर पाएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। बाकी अगर CPCT का एडवर्टाइजमेंट आपको चाहिए तो पूरी डिटेल्स यहाँ पर दी गया हुआ है, इसको आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। आपका सेंटर दिया गया हुआ है, प्लस क्या नियम है वो सारी चीज़ दी गई हुई है। इस तरीके से यहाँ पर जो है इसमें आप आवेदन कर पाएंगे फ्रेंड, ठीक है। तो आज यहाँ पे जो है लास्ट डेट है, यहाँ पर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अभी अगर आपको कोई डाउट्स है, कोई क्वेरीज है, आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, सारी डिटेल्स यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूंगा फ्रेंड्स, ठीक है। बाकी अगर आप लोग चाहते हैं इस पर फुल वीडियो बनाऊँ, किस तरह से प्रैक्टिस करना है, टाइपिंग हिंदी इंग्लिश की टाइपिंग की स्पीड के बारे में वीडियो बनाऊँ और कंप्यूटर को किस तरीके से पढ़ना है इसकी वीडियो बनाऊँ, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर ज़्यादा कमेंट्स आते हैं, रिस्पॉन्स अच्छा आता है तो इस पर एक मैं फुल वीडियो बनाऊँगा जिसमें आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊँगा और आपको कहाँ से पढ़ना है वो भी मैं शेयर कर दूंगा फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। इस वीडियो में इतने ही फ्रेंड्स, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।